हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है, एक सिंपल 3D twisted logo आप coreldraw में कैसे क्रिएट कर सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, एक एलिप्स टूल लेता हूँ। ये क्या है, एलिप्स टूल है, इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो आप। ड्रैग करने के बाद अभी इसको एक साइज़ देता हूँ मैं, विद साइज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, इसका जो विड्थ है इसको 100 रखता हूँ और जो हाइट है इसको 50 रखा है मैंने। सो इतना लेने के बाद अभी समझो ये, ये जो इसका जो हाइट है इसके अंदर मुझे क्या करना है, 3 डिविजन्स करना है। तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक इधर रेक्टेंगल टूल लेके इधर एक स्ट्रिप लेता हूँ। सो अभी शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी क्या है, टी बोलता हूँ तो टॉप में आ गया, विड्थ में सेंटर करता हूँ, सी बोलने से विड्थ में सेंटर आ गया। अभी इस स्ट्रिप को सेलेक्ट करना है आपको, सेलेक्ट करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस तरफ लेता हूँ। जैसे ही फ्लिप होता है माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। अभी इसको कंट्रोल are बोलता हूँ तो और एक एक कॉपी बन गया। अभी इन तीनों स्ट्रिप को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को होल्ड करके ऐसे स्ट्रेच कर लेता हूँ। जैसे इधर क्वाड्रेंट करके अभी देखो ये बॉटम पॉइंट पे ऐसे स्नैप हो रहा है, तभी आपको क्लिक छोड़ना है। तो देखो अभी इधर आप क्या है, इधर आपको 3 डिविजन्स आपको मिल रहा है। तो अभी इस सर्कल को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके ये जो नोड है क्वाड्रेंट करके इधर नोड आपको दिखा रहा है, इसको होल्ड करके इसे नीचे लाता हूँ। अभी देखो इधर मिड पॉइंट करके जैसे ही स्नैप होता है माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ देना है। तो और एक एक कॉपी बन गया। अभी अभी इसको कंट्रोल are करता हूँ तो रिपीट हो रहा है, और एक बार कंट्रोल are करो आप तो रिपीट हो गया। यानी अभी देखो, अ, 4 सर्कल्स इधर रेडी है। तो अभी क्या है, इधर से इसे ड्रैग करो, ड्रैग करके ये जो स्ट्रिप्स है इसको डिलीट कर देता हूँ मैं। सो इतना डिलीट करने के बाद अभी क्या है, एक फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके क्या करना है आपको, इधर क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे लेना है। तो देखो भी ऐसे स्ट्रेट में आ गया। अभी क्या है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस सर्कल को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके एल प्रेस करना है आपको। एल प्रेस करने से क्या होता है, लेफ्ट में अलाइन हो जाता है। तो अभी इस लाइन को क्या है, और एक बार कॉपी पेस्ट कर लो आप। कॉपी पेस्ट करके इसको सिलेक्ट करना है आपको, इस सर्कल को शिफ्ट के साथ। अभी इसको आर बोलता हूँ तो ये राइट में आ गया। अभी आपको क्या करना है, एक फिर से रेक्टेंगल लेना है, लेके इधर क्या है इसे ड्रैग करता हूँ मैं। ड्रैग करके एक स्ट्रिप लिया मैंने। अभी इसका जो स्ट्रिप का जो विड्थ है इसको 50 रखता हूँ। इसका विड्थ क्या है, 50 एम एम रखा है मैंने। अभी शिफ्ट के साथ इस सर्कल को सिलेक्ट करो आप, सिलेक्ट करके इसको सी बोलना है, यानी विड्थ में सेंटर करना है आपको। सो इतना होने के बाद अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलना है। कंट्रोल जी बोलने से क्या हो गया, ग्रुप हो गया। अभी इसको ग्रुप करने के बाद आपको क्या करना है, अभी स्मार्ट फिल में आना है। अभी देखो इधर क्या है, इंटरेक्टिव फिल टूल है, इसके अंदर आपको क्या है, इधर स्मार्ट फिल करके टूल है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अभी आपको क्या करना है, आप इधर क्या है कौन सा भी फिल ऑप्शंस में आके स्पेसिफिक कलर आप ले सकते हैं। तो अभी के लिए क्या है, इधर ऐसे इसको क्लिक करता हूँ, इधर क्लिक करता हूँ। अभी देखो इधर क्लिक करने के बाद ये जो पोर्शन है इधर भी क्लिक कर लेता हूँ।
इस पोर्शन पे आना है, इधर भी लेता हूँ। सो ऐसे इस स्ट्रिप को ऐसे कंप्लीट कर लेता हूँ। तो देखो भी ऐसे ये ट्विस्ट हुआ है वैसा लग रहा है। तो अभी इस पोर्शन पे भी लेता हूँ और ये जो गैप के साथ इधर ये पोर्शन है इसको भी लेता हूँ। तो देखो भी इतना सब सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इधर ऐसे बाहर से ऐसे ड्रैग करना है एरो टूल से। सो ड्रैग करने से क्या हो गया, ये सब सिलेक्टेड है अभी। अभी इसको क्या है वेल्ड बोल देता हूँ। अभी देखो ये क्या है, अभी एक सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। तो अभी इसको क्या है इस तरफ लेता हूँ मैं। सो अभी साइड में लेने के बाद अभी इसको क्या है ऐसे और एक ऐसे नीचे लेके माउस को क्या है राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो देखो भी और एक ऐसे कॉपी बन गया। अभी इसको क्या है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल फ्लिप कर लेता हूँ। फ्लिप करने के बाद अभी इसका जो शेड है थोड़ा चेंज कर लेता हूँ मैं। समझो अभी इसको रेड दे दिया मैंने। अभी ये जो टॉप में इधर आपको नोड दिख रहा है, अभी देखो ये क्या है इधर नोड आपको दिखा रहा है। इस नोड को होल्ड करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। जैसे इधर आपको क्या है इधर नोड करके आता है। अभी देखो ये एज करके दिखा रहा है, इधर लेता हूँ, इस पोर्शन पे आता हूँ। सो अभी देखो इधर नोड करके आपको इधर दिखा रहा है। जैसे स्नैप होता है तभी आपको क्लिक को छोड़ देना है। तो देखो अभी ऐसा आ गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी समझो इसको थोड़ा ग्रे कलर देता हूँ मैं, समझो अभी इसको थोड़ा लाइट ग्रे दिया मैंने। सो समझो अभी इसको और थोड़ा थ्री डी लुक आपको देना है तो आप इधर क्या है इसको थोड़ा शेडोज क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करके यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ले लो आप। सो लाइन लेने के बाद अभी इसको क्या करता हूँ इधर स्मार्ट फिल लेता हूँ। स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करो आप। सो देखो अभी ऐसे क्लिक किया मैंने। अभी इन दोनों पोर्शन को सिलेक्ट करता हूँ। अभी देखो इन दोनों पोर्शन को सिलेक्ट किया है मैंने। अभी इसको वेल्ड कर देता हूँ, यानी सिंगल ऑब्जेक्ट बना है अभी। सो अभी इसको क्या है डिलीट कर देता हूँ। सो अभी इसको क्या है एक ब्लैक शेड देता हूँ। ब्लैक शेड देने के बाद आपको क्या करना है, इधर इसको क्या है फिर से इस तरफ ला के लेके आता हूँ। अभी देखो इधर क्या है, इधर जैसे ही नोड करके आता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। तो देखो अभी ऐसा है अभी। सो अभी इसको क्या है ट्रांसपेरेंसी टूल लेता हूँ। ये क्या है ट्रांसपेरेंसी टूल है। अभी इसको क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ, यानी स्ट्रेट में लेना है मुझे। तो अभी इसको थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ लेता हूँ। अगर आप ऐसे बाहर लेंगे तो क्या होता है, ऐसे एक लाइन जैसा दिखता है। तो इसको थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ लेता हूँ। अभी इस पॉइंट को क्या है और थोड़ा डिस्टेंस लेता हूँ इधर। सो देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ इसको और एक एक कॉपी करना है आपको। अभी इसको और थोड़ा लाइट कर लेता हूँ। सो इसको आपको क्या करना है और एक एक कॉपी कर लेना है। कॉपी करके इसको क्या है अभी इसको क्या है वर्टिकल कर लेता हूँ। वर्टिकल करने के बाद आपको क्या करना है फिर से इस पॉइंट को होल्ड करके इधर लाना है। सो इधर लाके जैसे ही इधर स्नैप होता है तभी आपको क्या है क्लिक को छोड़ देना है। सो देखो भी ऐसा आ गया। अभी इधर क्या है ये थोड़ा ये आपको ऊपर क्या है ऐसे ओवरलैप है वैसा लग रहा है। अभी ये ऊपर का जो शेडो हमने रखा है ये सिलेक्टेड है। शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके इसको क्या है ट्रिम बोल देना है। तो देखो अभी ऐसे ये कट हो गया। अभी ये पोर्शन क्या है ऐसे कट हुआ है। सो अभी मैं क्या करता हूँ इन दोनों शेडोज़ को आप सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलो तो देखो भी ऐसे ग्रुप हुआ है।
अभी इसको क्या है और के कैसे कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद इसको क्या करना है, आपको हॉरिजॉन्टल करना है। अभी देखो इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करके इधर क्या है नोड करके है, इसको ऐसे ड्रैग करके इस नोड पे लाके इधर छोड़ देता हूँ मैं। जैसे स्नैप होता है तभी आपको छोड़ना है। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इन सबको सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करके जो आउटलाइन है उसको रिमूव करना है। एक क्रॉस मार्क है इधर, इसको क्या है माउस राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर करके है। तो देखो अभी ये क्या है आउटलाइन रिमूव हो गया अभी। हाँ, अभी आपको क्या है कंप्लीट ट्विस्टेड जैसा लग रहा है। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।